हेलो फ्रेंट स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल की एक और नई वीडियो में फिर से दोस्तों नई जॉब की इंफोमेशन लेके आ हैं हूँ रुकीट्मेंट आ रही है दोस्तों IEC, AR के एक इंसिचूट की तरफ से National Institute of Veterinary Disease Informatics और यहाँ पे दोस्तों आप All Over India से अप्लाई कर सकते हैं अलग-अलग positions के लिए Research Associate की post है उसके लावा Junior Research Fellow की post है Lab Assistant के लिए आवेदन मांके के हैं Project Associate की post है और Young Professional की post है Number of vacancy ज़ादा नहीं है लेकिन बिना fees के आप अप्लाई कर सकते हैं खर बैठे अप्लाई करना है घर बैठे ही आपको इंटरिवू देना है किसी तरह का examination भी आपका नहीं होने वाला है और आप fresher है या आपके पास किसी तरह का experience है आप सभी eligible है अप्लाई कर सकते हैं कैसे आप एधन करना है क्या eligibility criteria रहने वाला है selection process कैसा रहेगा सभी चीजों के बारे में हम लोग detail में बात करेंगे तो शुरू से लेके last next video को ध्यान से देखे complete देखे ताकि आपको हर एक चीज़ हर एक detail का पता चल जाए इससे पहले की वीडियो में आगे बड़े एक request करना चाहता हूं कि अगर आप हमारे channel पर नए हैं पहली बार इस वीडियो को देख रहे हैं पहली बार channel पर visit करें हैं तो आप किरपया चैनल को subscribe कर लीजे, bell icon को press कर लीजे ताकि आने वाली जितनी भी चोब update है उनकी notification आपको आपके phone पे मिल जाए तो यहाँ पर दूस्तों online interview के माध्यम से selection होकी exam नहीं होगा, 23.6 से 24.6 2021 तक आपका interviews जो है वो conduct किया जाएगा और यहाँ पर अगर आप shortlisted होते हैं तो ही आपको जो हे वो interview जो हे वो देना पड़ेगा लेकिन अगर आपका selection नहीं होता है, आप shortlisted नहीं होते हैं तो आपको किसी भी तरह की जानकारी उनकी तरफ से नहीं दी जाएगी सिर्फ जो लोग shortlisted हो जाएंगे उनको वो बता देंगे email के थ्रू कि आपका इस दिन जो हे वो online interview लिया जाएगा बाकी 18.6 last date रखी गई है, 18.6 से पहले पहले आपको apply करना है अगर आप इस notification पे visit करते हैं तो यहाँ पे आपको यह link दिख रहा है यह देखिए इसकी उपर आप click करेंगे तो Google forum में आप जाएंगे वैसे अलग से link मैंने description में दे दिया है, वो form आपको fill करके apply करना है तो यहाँ पे दोस्तों detail में बात करते हैं, सबसे पहले eligibility criteria की फिर बात करेंगे बाकी चीज़ों की अलग-अलग project में दोस्तों recruitment है तो permanent recruitment नहीं है project जब तक चलेगा तब तक आपका काम रहेगा, जैसे project खतम हो जाता है तो हो सकता है आपको नए project में shift कर दिया जाए लेकिन यह project से related recruitment है तो permanent recruitment मत समझेगा उसके लावा दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं, यंग professional के लिए यहाँ पे 9 number का यह जो project है इसमें recruitment रहेगा post graduate है आप यहाँ आपने B.E.B.T.E. कर रखी है यहाँ आपने technology में degree कर रखी है veterinary science में graduate हैं, आप eligible है apply कर सकते हैं working experience चाहिए, यहाँ पे किसी भी तरह का जो है उन्होंने air mention नहीं करा है इसका सीधा मतलब यही है कि आप fresher हैं तो भी apply कर सकते हैं 35,000 per month तक आपको salary मिल जाएगी, age के बारे में थोड़ी दिर में बात करेंगी उसके लावा दोस्तों यहाँ पे 10 नंबर का यह project है, इसमें भी young professional का recruitment है जिसमें कि आप graduate degree holder है, agriculture science में, technology में, आप eligible है apply कर सकते हैं उसके लावा अगर आपने post graduate degree कर रखी है, basic science में, आपकी specialization है biochemistry में, microbiology में, biotechnology में, तो आप eligible apply कर सकते हैं, same salary आपको मिल जाएगी यह 11 नंबर का जो project है, इसमें भी young professional का recruitment है, graduate degree है, आपके पास agriculture science में, technology में, आप eligible apply कर सकते हैं post graduate हैं, आप life science में, biotechnology में, biochemistry में, आप eligible apply कर सकते हैं, same 35,000 आपको salary मिल जाएगा 12 नंबर का project है, young professional के लिए, यहाँ पे भी आप graduate हैं, तो आप eligible apply कर सकते हैं, agriculture science में, या technology में post graduate हैं, आप life science में, bio technology में, आप eligible apply कर सकते हैं इसके लावा दोस्तों, जो है, यह 13 नंबर का project, young professional का post, इसमें भी आपने अगर post graduate degree कर रखी है life science में, microbiology में, biotechnology में आप eligible apply कर सकते हैं, graduate degree है, agriculture में, science में, technology में आप eligible apply कर सकते हैं, एक और recruitment है young professional की, जिसमें कि आपने MSC agriculture में कर रखी है MSC कर रखी है, life science में, master of computer application है, यानि कि MCA है तो आप eligible apply कर सकते हैं, लिकिन यह 14 नंबर की post के लिए यहाँ पे एक से लेके दो साल तक experience भांगा गया है, तो यह चीज़ ध्यान में रखी है, यहाँ पे experience देखना मत पूलेगा, अगर यहाँ पे airs लिखा है हुआ है, तो यहाँ पे आप as a experienced candidate आवेदन कर सकते हैं, मुझे नहीं लगता कि अगर आप fresher apply करेंगे, तो आपका selection होने वाला है, इस post के लिए, बाकि यह पंदरा नंबर का जो आखरी project है, इसमें यंग professional के लिए अगर आपने graduation कर रखी है, 60% mark के साथ, computer application में, IT में, computer science में, business administration में, operation system में, software engineering कर रखी है, computer graphics में, 7 में एक साल का experience ले रखा है, आप eligible apply कर सकते हैं, लेकिन अगर आपने master degree ही computer application, IT में कर रखी है, computer science म कर रखी है, जैसे की MBA कर रखा है, तो आपको किसी भी तरह की experience की जरूत नहीं है, बिना experience की आप apply कर सकते है, 35,000 per month तक आपको salary मिल जाएगी, age की बात करें, तो young professional के लिए 21 से 45 एर तक की age का criteria रखा गया है, बाकि other post के लिए अलग-अलग criteria रखा गया है, इसके लाबा project associate की post है, master degree है, आपके पास agriculture science में, veterinary science में, आप eligible apply कर सकते हैं, उसके लाबा field assistant के लिए bachelor degree है, science में, आप eligible apply कर सकते हैं, engineering कर रखी है, आपने computer science में, IT में, आप eligible apply कर सकते हैं, 20,000 तक आपको salary मिल जाएगी, साथ में, जो है, वो HR आपको per month मिल जाएगा, उसके लाबा दोस्तों, यहाँ पे जो है, और भी vacancies है, जिसके लिए आप apply कर सकते हैं, लेकिन उनमें जो है, वो experience मांगा गया है, उसके लाबा यहाँ पे दूस्तों, lab assistant के लिए भी, अगर आपने bachelor degree, basic biological science में, life science में, 60% के साथ, तो आप eligible apply कर सकते हैं, project associate की एक और post है, जिसमें कि आपने master या bachelor degree क कर रखी है, computer science में, और आप working experience रखते हैं, working knowledge रखते हैं, python की mobile app development की, तो आप eligible apply कर सकते हैं, 31,000 पर मन्त साथ में, आपको HR अलग से मिल जाएगा, और 30 से लेके 35 साल तक age का criteria रखा गया है, तो यह दूस्तों बात थी, कि आपको जो है, वो eligibility criteria क्या है, उसके लाबा एज का criteria मैंने आपको बता दिया है, salary भी बता दिया है, अब बात करते हैं कि apply कैसे करना है, apply करने के लिए आपको link मिलेगा हमारी website पर, website का link description में दे दिया है, google forum पे ले जाएगा, वहाँ पे आप login कीजिए, और अपना form जो है, उसको fill करके submit कर दीजिए, बस यही काम आपको करना ह उसके बाद आपको wait करनी है, अगर आपका selection होता है, तो आपको 18 तरीक के बाद जो है, वो email के through बता दिया जाएगा कि आप shortlisted हुए हैं, और आप 23 तरीक या 24 तरीक को सुपह साड़े 10 बजे यह interview जो है, वो conduct कर सकते हैं, आपको सारी चीज़े बता दी जाएगी, लेकिन य आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं, 186 लास्ट लेटेस से पहले पहले आपको आपके application submit कर देनी है, बाकी ज़दा जानकरी के लिए आप उनकी website को जुखे वो visit कर सकते हैं, तो यही था दोस्ता आज की इस वीडियो में, thank you very much इस वीडियो को देखने के लिए, और आशा